कोदुली के निवासी त्रिभुवन हरिदास इखार 26 अप्रैल 2022 को तहसील कार्यालय पवनी के सामने अनशन कर रहे हैं। मेरी मांग है कि पुरानी आने जाने वाली सड़क के दोनों ओर से अतिक्रमण को हमेशा के लिए हटाया जाए। भविष्य में बिना अतिक्रमण किए मेरी सड़क पर बने अतिक्रमण निर्माण को हटाने के लिए अनावेदक सौ रुपए के स्टाम्प पेपर पर गारंटी प्राप्त करके दे। इन चार प्रमुख मांगों को लेकर वह भूख हड़ताल पर हैं। हालांकि 29 अप्रैल 2022 को मेरी तबीयत खराब होने के कारण पुलिस ने एक एम्बुलेंस को बुलाया और उन्हें ग्रामीण अस्पताल पवनी ले जाया गया। त्रिभुवन इखर के अनशन पंडाल को हटाकर तहसील कार्यालय में जमा करा दिया गया। जब मैं अपनी किसी भी मांग को स्वीकार किए बिना अनुपस्थित था तो मेरा अपना पंडाल क्यों निकाला? मैंने तहसील कार्यालय के कर्मचारियों से अपना मंडप यथावत रखने के लिए कहा, लेकिन मेरी मांग पर किसी ने ध्यान नहीं दिया। जब मैंने अपने शरीर पर पेट्रोल डाला तब पुलिस ने डबकी और माचिस को छीन लिया। फिर मैंने अपना अनशन पंडाल बांध दिया। कुदुर्ली ग्राम पंचायत ने मामले की जांच का पत्र दिया है। उप मुख्य कार्यपालन अधिकारी ग्राम पंचायत जिला परिषद भंडारा ने भी समूह विकास अधिकारी बीडीओ पंचायत समिति पवनी को पत्र दिया है। यदि ग्राम पंचायत से लेकर जिला कलेक्टर कार्यालय को मेरे किसी भी पत्र का संज्ञान लिए बिना मेरी मांगों को स्वीकार नहीं किया जाता है तो मैं व्यक्तिगत रूप से तहसील कार्यालय के सामने खुद पर पेट्रोल डालकर और खुद को आग लगा लूंगा। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मेरी और मेरे परिवार की जिम्मेदारी प्रशासन पर रहेगी। पवनी से INBCN NEWS के लिए प्रदीप गाडगे की रिपोर्ट।